ओके जी, नेक्स्ट सेक्शन जो आपके पास है वो है डेटा। अब डेटा की फिल्टरिंग और डाटा से रिलेटेड जो टास्क हैं, डाटा के ऊपर जो एनालिसिस आपने करने हैं, उससे रिलेटेड ये तमाम ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल होंगी। जैसे from access, from web, from ये गेट एक्सटर्नल डाटा, किसी और जगह से डाटा उठा के लेके आना है। So get and transform, query लगानी है, शो क्यूरीज, ये ज़रा एडवांस लेवल के फीचर्स में आ जाता है। रिफ्रेश ऑल कनेक्शंस जो बनाए हुए हैं आपने, ठीक है, वो रिफ्रेश करने हैं सारे। तो इसी तरह ये सॉर्टिंग करनी है, जैसे डाटा की यहाँ पे सॉर्टिंग है जी, तो मैं इसको सॉर्ट करना चाहता हूँ, expand the sorting, okay. So मैं यहाँ पे सिर्फ इतने हिस्से पे अप्लाई करता हूँ सॉर्टिंग। सो मैं सॉर्टिंग करता हूँ यहाँ पे, बल्कि करते हैं ये A to Z, continue with the current selection. तो देखिए उसने सॉर्टिंग करके दे दी। अब इसी तरह आप फिल्टर लगाना चाहते हैं, फिल्टर क्या है, यहाँ से फिल्टर आपने लगा दिया, जिस वाले नंबर को देखना है, लाइक सिर्फ रिकॉर्ड नंबर फाइव दिखाओ तो सिर्फ फाइव का रिकॉर्ड शो होगा। तो फिल्टरिंग का पर्पज़ ये होता है। क्लियर कर दें फिल्टर जी, एडवांस फिल्टर वो पूरी एडवांस सेटिंग्स के अंदर आ जाती हैं। फिर टेक्स्ट टू कॉलम, अगर आपने इस टेक्स्ट को कॉलम में लेके जाना है तो text to column, next next finish, ठीक है जी, टेक्स्ट टू कॉलम शिफ्ट हो गया। फिक्स्ड विड्थ में आना है, ओके, सो यहाँ पे रख लें जी इसको, नेक्स्ट, ठीक है जी, टेक्स्ट रखें इसको, फिनिश, तो ये आपका टेबल में चला गया। फ्लैश फिल करना है जी, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ ये है, तो flash fill as it is सारा फिल कर देगा, ये पैटर्न को फॉलो करेगा, सॉरी वन टू, सो यहाँ पे पकड़ा flash fills, pattern to fill the values for it. Remove duplications करनी है आपने, लाइक इसके अंदर डुप्लीकेशंस को रिमूव करना है, लाइक फोर्टी थ्री दो बार आ गया, अब इसको आपने रिमूव करना है डुप्लीकेशंस को, ठीक है, रिमूव डुप्लीकेशंस, तो ओके, सो इसके अंदर वो कहता है एक डुप्लीकेशन रिमूव हो गई, तो देखिए एक एलिमेंट उसने रिमूव कर दिया। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार दोबारा करके। सो यहाँ पे जितनी डुप्लीकेशंस हैं वो सारी रिमूव करेगा। ओके जी, सो बता रहा है कि जी पांच डुप्लीकेशंस हमने इसमें से निकाली हैं। सो इसी तरह आपके पास डाटा की वैलिडेशन अप्लाई करनी है। मिसाल के तौर पर जी मैं कहता हूँ इस सेल में जो कोई भी वैल्यू नहीं आ सकती, होल नंबर सिर्फ एंटर होगा between one to twenty. Input message अगर वो करता है तो टाइटल दे दें इसको जी, do not enter value less than one.
One. Okay, so input message title इसको दे देना, सॉरी ये मैंने वैल्यू लिख दी यहाँ पे, सो कट करके यहाँ पे ले आते हैं, टाइटल दे देते हैं जी एरर। सो यहाँ पे हमने क्या दिया, और ग्रेटर देन ट्वेंटी, ठीक है जी। इसी को मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से, एरर अलर्ट के अंदर मैं यहाँ पे एरर मैसेज देता हूँ, टाइटल मैं इसका भी एरर ही रख लेता हूँ। स्टॉप करवाना है लिखने से या वार्निंग देनी है, वो आपकी चॉइस है। स्टॉप करवाते हैं जी, ओके। अब देखें जैसे ही मेरा माउस इसके ऊपर आएगा वो मुझे बता देगा अभी do not enter less than, मैं यहाँ पे करता हूँ फिफ्टी फोर, तो error do not enter value less than one and greater than twenty, retry. जब तक आप वैल्यू सही नहीं देंगे वो आगे आपको नहीं जाने देगा। सो डाटा की वैलिडेशन आप लगा सकते हैं, डाटा कंसोलिडेट कर सकते हैं, डाटा के मॉडलिंग मैनेज कर सकते हैं, what if analysis जिसकी मैं बात कर रहा था, गोल सीक, ये ज़रा एडवांस फीचर्स में आ जाते हैं। फोरकास्ट शीट, तो ये फोरकास्ट में चला जाएगा। ग्रुप करना है जी आपने इन तमाम को ग्रुप में लेके आना है, सो ग्रुप कर देंगे, रोज़ में एक ग्रुप की फॉर्म में आ गया। देखिए अब ये ग्रुप बन गया, पूरा पूरा एक ग्रुप है, ठीक है। अनग्रुप करना है जी, ओके, तो ये अनग्रुप वापस हो गया, कन्वर्ट टू नंबर, ठीक है। इसी तरह सब टोटल करना है जी आपने, इसका टोटल करना है जी सब टोटल, ओके, सो फोर्टी थ्री, ओके, ये सब टोटल यहाँ पे आ गए। ये देखें उसने उसके मुताबिक हर जगह पे जहाँ जहाँ आपने फार्मूलेशंस लगाई हुई थी उसके मुताबिक उसने ए टोटल, ग्रैंड टोटल, ये टोटल आ गए यहाँ पे, तो वो सब टोटल्स के लिए इस्तेमाल होते हैं। ये ग्रुप में हाई डिटेल और अनहाइड करने के लिए शो डिटेल में इस्तेमाल होता है, hide detail and show detail, ठीक है। ये जो सब टोटल किए होंगे उनके लिए, आउटलाइंस वगैरह के लिए। तो इसके अंदर काफ़ी सारी और भी चीज़ें हैं जो एक्सप्लोर की जा सकती हैं as per requirement, as per need. तो आप उसके अंदर डाटा एनालिसिस सारा का सारा आप यहाँ पे करते हैं।